तुर्की में भुकम के कारण दिल दहला देने वाली तस्वीरे वाइरल गोधी मीडिया ने बेशर्मी की सभी हदे पार दी तुर्की और सीरिया में भुकम के कारण गोने वाली मौतों का अंकड़ा 12,000 से ज्यादा हो चुका है रेस्क्यो ऑपरेशन अभी भी जारी है भारत के टीमें भी रेस्क्यो ऑपरेशन में तुर्की की मदद कर रही है भारत तुर्की की मदद के लिए ऑपरेशन दोस्ट चला रहा है गोकम के वज़े से धाई गई इमार्तों के मलबे से लोगों को निकाला जा रहा है लेकिन गोदी मीडिया चैनल्स आप दर में भी अफसर तलाशने का पूरा प्रियास कर रहे हैं आप नैशनल मीडिया की नियूस का एक पोस्टर देखकर दंग रह जाएंगे जो इस समय सोशल मीडिया पर बारल हो रहा है आज तक चैनल के पोस्टर में बड़े बड़े अक्षरों में कहा जा रहा है तुर्की में मोदी मोदी की गूंच इस पोस्टर के बारल होने के बाद यूजर्स लगतार चैनल को सुना रहे हैं और ट्यूस के फैक्ट चैकर महम्मज दुबैर ने ट्वीट किया तुर्की सीरिया में आएं बुकम में मरने वालों की संक्या सोला हजार के पार हो गई है लेकिन अरुन पूरी की आज तक आपको इस तरह दिखाना चाहता है तुर्की में मोदी मोदी की गूंच अभी शेक चाधरी नाम के ट्वीटर यूजर ने लिखा तुर्की में 11,000 से जादा लोग मारे जा चुके हैं लेकिन मीडिया मोदी का प्रचार कर रहे हैं आज तक शर्म करो रवी सावंत नाम के एक शेक्स ने लिखा गोदी मीडिया वाले हड़ी के लिए कुछ भी कर सकते हैं एक अने ट्वीटर यूजर ने लिखा गोदी मीडिया और कर भी क्या सकता है नाशनल मीडिया शर्म निलेश नाम के एक ट्वीटर यूजर ने गोदी मीडिया पर आक्रोश व्यक्त कर तो है लिखा मराटी में कहवत है मलेलिया मान साच्चे थलू अच्छे लोनी खाने मतलब मरे हुए लोगों के माते पर लगाए हुए घी को भी ये लोग नहीं छोड़ते लाशों को सीडी बना कर ही तो हो यहां तक पहुँचा है आपको बताते हैं भारत सरकार ने तुर्की को हर संबब मदद देने का एलान किया है भारत के NDRF की टीम तुर्की पहुच चुकी है और महारेस्ट के आपरेशन कर रही है जानने कि तुर्की की मदद करना भारत की विदेश नीती का हिस्सा है जब भी कोई देश मुश्किल में पढ़ा है भारत ने उसकी मदद की है हालकि इसे पहले भी 1970 के दशक से ही भारत ने तुर्की को स्वास्त क्रिशी एजुकेशन और अन्य शेत्रों के लिए अनुदान लोन और तक्नीकी मदद दी है तुर्की के इस मुश्किल समय में आज तक कि इस पत्रकारता को आप कैसे देखते है अपनी राए कामन सेक्शन में जरूर देए हमारे चानल को सब्सक्राइब करें बैल आइकन प्रेस करें ताकि देए इस दुनिया से जोई तमाम बारेल खबरे हम आप तक पहुचाते रहें